Hello friends, welcome to my channel. Aaj hum बनाने जा रहे हैं Home made cerelac. Cerelac या ceregrow भी इसे कह सकते हैं। ये काफ़ी Healthy होता है बच्चों के लिए और Testy भी लगता है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैंने क्या-क्या लिया। यहाँ पर मैंने काजू लिया और ये बादाम और ये मैंने छुहारे के बीज निकाल लिया, ये सूखा नारियल और मैंने अखरोट लिया। आप अपना पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट। यहाँ पर मैंने मखाने लिया, ये है oats. Oats लिया एक के जी तो मैं आधा डालूंगी और आधा के जी सूजी, आधा आधा के जी दलिया। और अपने आप अपने हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हो। और इसके इसे मैं ड्राई रोस्ट करूँगी। तो मैंने पहले मखाने डाल दिया, मखाने को अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। ये सभी को हमें स्लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। और उसके बाद मैंने डाल दिया है बादाम को। बादाम को भी हल्का रोस्ट कर लूँगी। और जब बादाम चटक जाए तो इन्हें मैं निकाल लूँगी। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ ये काजू। काजू को भी हल्का रोस्ट कर लूँगी। इन सभी को रोस्ट करके और मैं जब ठंडा हो जाएगा तो इसे मिक्सी जार में पीस लेना है। इसे बनाना बहुत ही इजी है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है और इसे लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। इसी तरीके से मैंने सारे ड्राई फ्रूट और oats, दलिया, सूजी को रोस्ट कर लूँगी। आप चाहे तो मूंग दाल भी डाल सकते हो रोस्ट करके, और अपना पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो इसमें। उसके बाद मैंने ये oats डाल दिया। Oats को भी हल्का रोस्ट कर लूँगी। जब इसमें से अच्छी खुशबू आने लगे तब इन्हें मैं निकाल लूँगी। और बच्चे बहुत ही अच्छे से खाते हैं। और और इसके बाद मैंने डाल दिया सूजी को। सूजी को भी हल्का रोस्ट करूँगी। इसे ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, कलर नहीं चेंज करना है, बस सभी को हल्का हल्का एक दो मिनट तक ही रोस्ट करना है। उसके बाद सारे ड्राई फ्रूट को मैंने रोस्ट कर लिया है। और जो मैंने पहले रोस्ट किया था वो ठंडा हो चुकी है। तो मैं पहले जो ड्राई फ्रूट है उन्हें मैं मिक्सी में डाल करके सारे को ग्राइंड कर लूँगी। और मिक्सी रोक रोक के ही चलाना है, नहीं तो ड्राई फ्रूट से तेल निकलते हैं तो वो गीला हो जाएंगे। देखिए कितने अच्छे से ये पाउडर बन चुके हैं। और इस dry fruit powder को आप अलग भी रख सकते हो। जब दूध पीते समय बड़े या बच्चे कोई भी इसमें एक दो चम्मच डाल के पी सकते हैं, काफ़ी Healthy होता है। मैं cerelac बना रही हूँ तो मैं इसी में मिक्स करूँगी इसे। और ये एक बार बना लो तो बाहर से लाना आप लोग भूल जाओगे। cerelac या ceregrow या तो हॉर्लिक्स क्योंकि ये काफ़ी Healthy होता है और बाहर से जो लाते हैं हमें पता नहीं रहता इसमें क्या होता है, डाला रहता है क्या नहीं। और इसके बाद इसे बनाने के लिए मैंने दूध रख दिया है। दूध जैसे ही गैस पर चढ़ाएंगे और तुरंत इसमें मैं cerelac डाल दूंगी। जितना बनाना होगा, मैं चार चम्मच बना रही हूँ, दो बच्चे के लिए बना रही हूँ, तो चार चम्मच इसमें मैं cerelac डाल दूँगी, तीन चम्मच मैं चीनी डाल दूँगी। और ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस ये एक उबाल आ जाएगा इसमें और ये बन के तैयार हो जाएगा। बस दो मिनट लगता है इसे बनाने में। उम्मीद है कि आज के ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आज तक मैंने शेयर करना नहीं बोला था, लेकिन इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें क्योंकि सभी को पसंद आएगी। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि इस चैनल में न, मैं इसी तरीके का न्यू न्यू वीडियो लाते रहूँगी। जो भी मैं एक्सपेरिमेंट करूँगी वो आप लोगों से शेयर करूँगी। Thanks for watching.